तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं क्या हुआ इस मंडे नाइट रॉ में। तो दोस्तों लेट्स स्टार्ट द वीडियो. दोस्तों इस, इस मंडे नाइट रॉ के एंट्रेंस में ड्रू मैकेंटायर का पहला एंट्रेंस होता है। उसके बाद ड्रू मैकेंटायर अनाउंसमेंट करते हैं कि वो सेथ रॉलिंस को आसानी से रसलमेनिया में हरा देंगे, लेकिन सेथ रॉलिंस कहते हैं कि ड्रू मैकेंटायर सेथ रॉलिंस की लिस्ट में सबसे आखिरी नंबर पर है, क्योंकि वो रॉक को डिफीट करे के बाद सेथ रॉलिंस को ड्रू मैकेंटायर को आसानी से हरा देंगे सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस। तो दोस्तों इसी बात पर ड्रू मैकेंटायर को गुस्सा आता है और जाते जाते सेथ रॉलिंस ड्रू मैकेंटायर को पक फक्की देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर माइकल कोल और कोडी रोड्स के बीच एक इंटरव्यू होता है, जिसके अंदर कोडी रोड्स का एंट्रेंस होता है। माइकल कोल स्मैकडाउन का क्या हुआ स्मैकडाउन में वो बताते हैं। उसके बाद कोडी रोड्स आते हैं और कोडी रोड्स माइकल कोल एक दूसरे के साथ बात करते हैं। माइकल कोल ने कहा कि क्या वो सेथ रॉलिंस पर भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों सेथ रॉलिंस का असल मकसद रोमन रेंस का टाइटल छीनना है। तो दोस्तों और इसी बात पर कोडी रोड्स भावुक हो जाते हैं और वो कहते हैं कि वो अपनी माँ को बहुत चाहते हैं, रॉक ने बहुत ही बुरा किया उनके फैमिली पर आ, अपनी आवाज़ उठाकर। उसके बाद दोस्तों वो कहते हैं कि रॉक को वो आसानी से हरा देंगे और इसी के बाद ये इवेंट ख़त्म हो जाता है। कोडी रोड्स और रॉक के बीच इस स्मैकडाउन में ब्रॉल हो सकता है। दोस्तों उसके बाद दोस्तों आर ट्रूथ वर्सेस डेमियन प्रीस्ट का मैच होता है। दोस्तों ये मैच की शुरुआत कुछ ऐसी होती है कि दोस्तों आर ट्रूथ और मिज ने जनरल मैनेजर को ये आइडिया दिया कि आने वाले वक्त में एक लैडर मैच होना चाहिए for tag team title, six six tag team इसमें कम्पीट करना चाहिए, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर जजमेंट डे आर ट्रूथ और मिज पर गुस्सा होती है और आर ट्रूथ और डेमियन प्रीस्ट के बीच एक मैच शुरू होता है। दोस्तों इस मैच में आर ट्रूथ बड़ी टक्कर देते हैं डेमियन प्रीस्ट को, जॉन सीना के मूव्स भी मारते हैं डेमियन प्रीस्ट पर, लेकिन दोस्तों डेमियन प्रीस्ट इतनी आसानी से हार मानने वाला बंदा नहीं है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर नफल शफल पड़ चुका था आर ट्रूथ का डेमियन प्रीस्ट पर और यहाँ पर एस टी एफ भी पड़ चुका था जॉन सीना का मूव, लेकिन दोस्तों डिस्ट्रैक्शन की वजह से डेमियन प्रीस्ट एक क्लोज लाइन जड़ दिया आर ट्रूथ पर और इस मैच को जीत लिया। तो दोस्तों the winner of this match Damian Priest. दोस्तों अब चलते हैं मेन इवेंट मैच के तरफ। दोस्तों इस मैच के बाद होता है दोस्तों एक गंटलेट मैच, जिसके दोस्तों गंटलेट मैच से पहले हम लोग बात करते हैं जे ऊसो का अनाउंसमेंट। दोस्तों जे ऊसो के एंट्रेंस के बाद जे ऊसो अनाउंसमेंट करते हैं कि जिमी ऊसो वर्सेस जे ऊसो का मैच रसलमेनिया में होना चाहिए, ब्रदर वर्सेस ब्रदर, और जिमी ऊसो को जे ऊसो चैलेंज करते हैं। तो दोस्तों अब देखना है कि स्मैकडाउन में जे ऊसो का चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं या नहीं जिमी ऊसो। आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अब चलते हैं मेन इवेंट मैच गंटलेट का। दोस्तों आप सभी को बेसब्री से इंतज़ार था, ये सिक्स मैन गंटलेट मैच था और विनर फेस करेगा इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन गंथर को इट्स रसलमेनिया में। दोस्तों इसमें जेडी मैकडोना और रिकोशेट एक दूसरे को बड़ी कड़ी टक्कर देते हैं, मोस्ट एथलेटिक मूव मारते हैं एक दूसरे पर। लेकिन दोस्तों रिकोशेट अपनी चालाकी से जेडी मैकडोना को बुरी तरह से पीट डालता है और इन दी एंड दोस्तों उसे हरा डालता है। उसके बाद ब्रॉन्सन रीड आते हैं। ब्रॉन्सन रीड अपनी ताकत का प्रदर्शन दिखाते हैं रिकोशेट पर और रिकोशेट पर एक भयानक सी सुनामी मारते हैं और इस रिकोशेट को भी एलिमिनेट करते हैं। उसके बाद सैमी ज़ेन और ब्रॉन्सन रीड के बीच एक मैच होता है वन ऑन वन इस गॉन्टलेट में। लेकिन दोस्तों सैमी ज़ेन रोल अप करके इस मैच को जीत लेते हैं। लेकिन दोस्तों उसके बाद डिस्ट्रैक्ट करके ब्रॉन्सन रीड अपना सुनामी मारते हैं सैमी ज़ेन के पर। उसके बाद दोस्तों शिंसुके नाकामुरा और सैमी ज़ेन के बीच मैच होता है। दोस्तों शिंसुके नाकामुरा अपना एनर्जेटिक मूव्स दिखाते हैं, लेकिन दोस्तों उन्हें उन पर पड़ जाती है अचानक एक हुलुलु किक। दोस्तों इस मैच में शिंसुके नाकामुरा एलिमिनेट हो जाते हैं। दोस्तों अब होता है दोस्तों Chad Gable versus Sami Zayn के बीच मैच। चैड गेबल टक्कर देते हैं सैमी ज़ेन को, लेकिन दोस्तों सैमी ज़ेन इतने रेसलर रेसलर को एलिमिनेट करे बाद भी चैड गेबल को टक्कर देते हैं। लेकिन चैड गेबल कट एंगल्स के मूव लगाते हैं दोस्तों सैमी ज़ेन पर, सुप्लेक्स पड़ता है, उसके बाद हाई फ्लाई मूव लगता है दोस्तों, शार्प शूटिंग स्टार। लेकिन दोस्तों सैमी ज़ेन चैड गेबल को रोल अप करके इस मैच को जीत जाते हैं। तो दोस्तों आने वाले वक्त में गंतर को फेस करेंगे सैमी ज़ेन एट रेसलमेनिया। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि सैमी ज़ेन और चैड गेबल की स्पोर्ट्समैनशिप और उनका मैच कैसा लगा? आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों यही अपडेट यहीं पर थी। आपको ये अपडेट कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, see you later from Predator Wrestling.